जय हिंद प्यारे दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है वर्ल्ड एजुकेशन पर। मैं आज mahatma gandhi बापू जी के सारे क्वेश्चन जितने भी mahatma gandhi से रिलेटेड हैं वे मैं सारे लेके आया हूँ और सारे आगे एक वीडियो में पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो को आप लोग अंत तक देखें, चैनल को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और वीडियो को रोक रोक के देखें कि आप लोग इसे नोट डाउन कर लें, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे एसएससी, बैंकिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, स्टेट पीसीएस है ना। तो गांधी जी का प्रश्न जब जीएस पूछा जाता है तो पूछा ही जाता है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, गांधी जी का जन्म कब हुआ? दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को। तो ये तो वेरी सिंपल क्वेश्चन हो गया कि गांधी जी का जन्म कब हुआ था। गांधी जी की वकालत करने के लिए दक्षिण अफ्रीका के लिए कब गए? ये एसएससी आया था दो हज़ार सत्रह में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में। गांधी जी ने पहली सत्याग्रह प्रयोग कब किया था? सितंबर उन्नीस सौ छह में दक्षिण अफ्रीका ट्रांसवाल में भारतीयों के खिलाफ जारी एशियाई अध्यादेश के विरोध में। कब किया था? ये भी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है और पूछा गया स्टेट पीसीएस में, हिमाचल स्टेट पीसीएस में पूछा गया है, एचपीएससी। गांधी जी को पहली कारावास कब हु-, हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में जोहान्सबर्ग में उन्नीस सौ आठ में हुआ था। तो ये सन याद कर नहीं करते आप लोग, याद करते हैं कर लीजिए, बट ये जोहान्सबर्ग पूछा गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस रेलवे स्टेशन से, very important question, very very important question, किस रेलवे स्टेशन में गांधी अपमानित, गांधी जी का अपमानित किया गया और अपध-, अपशब्द किया गया था? मतलब उन्हें अपशब्द कह दिया था, एक दक्षिणी, अ, अफ्रीकी ने कह दिया था उन्हें, तो वो है पीटर मे-, मैरिट्सबर्ग रेलवे स्टेशन पर। उन्होंने हाँ वहीं से एक कसम खाई कि मैं पूरे भारत से आप लोगों को निकाल दूंगा, तो उन्होंने निकाल ये कर दिखाया। गांधी जी ने टॉल स्टॉल फॉर्म दक्षिण अफ्रीका कब शुरू किया था? उन्नीस सौ दस में किया था, है ना, आप लोग याद कर सकते हैं। गांधी जी फिनी सेटलमेंट कहाँ शुरू किया गया था? गांधी जी फिनिक्स सेटलमेंट कहाँ शुरू किया? दक्षिण अफ्रीका के डरबन में। अच्छा, दक्षिण अफ्रीका का नाम बार बार आ रहा है क्योंकि वहाँ से उन्होंने पढ़ाई की, वकालत की, बहुत समय वहाँ पे गुजारा, तो इसलिए दक्षिण अफ्रीका आ रहा है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, अगर वीडियो आप लोग जैसे मतलब नहीं आया वहाँ क्वेश्चन समझ में कि क्या पूछा गया, तो दक्षिण अफ्रीका या कुछ ऐसे करके टिक लगा दीजिए, ठीक है, जो दक्षिण अफ्रीका से रिलेटेड हो, है ना। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी द्वारा की, शुरू किए गए साप्ताहिक का क्या नाम था? साप्ताहिक इंडियन ओपिनियन उन्नीस सौ चार, इंडियन ओपिनियन, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी में। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे? तो कब लौटे? नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में। अच्छा, एक क्वेश्चन अभी पूछा गया था सी टेट में, अ, गांधी जी 1915 में भारत लौटे तो उस समय उनकी एज कितनी थी, एज से रिगार्डिंग भी पूछा गया है। सीआरपीएफ में भी ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है। 9 जनवरी को इसी कारण प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, इसी दिन मनाया जाता है। भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? यह 1917 में चंपारण में इंडिगो श्रमिकों के अधिकार के लिए किया गया था। किसके लिए किया गया था? इंडिगो श्रमिकों के अधिकार के लिए। गांधी जी पहली अनशन भारत में गांधी के दूसरे सत्याग्रह कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में हुआ था। अहमदाबाद में हुआ था। किस कारण गांधी जी ने केसर ए हिंद पदवी छोड़ दी थी? असहयोग आंदोलन 1920 में। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, वेरी इंपॉर्टेंट। यंग इंडिया और नवजीवन साप्ताहिक का प्रारंभ किस ने किया था? ये अगर एसएससी का एग्जाम आप लोग देते हैं तो उसमें पूछा ही जाता है, mahatma gandhi ने किया था यंग इंडिया और नवजीवन साप्ताहिक का प्रारंभ। ये अखबार है। किस एकमात्र कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता गांधी जी ने की थी? बस एक ही की थी, वो बेलग्राम के कांग्रेस का था 1924 में, बेलग्राम वाला। तो ये भी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है। 1932 में अखिल भारतीय हरिजन समाज किसने शुरू किया था? तो गांधी जी ने ही शुरू किया था, ठीक है, गांधी जी ने ही शुरू किया था। वर्धा आश्रम कहाँ स्थित है? वर्धा आश्रम महाराष्ट्र में स्थित है, महाराष्ट्र है ना, महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई। वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं अभी वर्तमान में एकनाथ शिंदे हैं, है ना। गांधी जी ने साप्ताहिक हरिजन कब शुरू किया था? 1933 में किया था। कब किया था? 1933। जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो। गांधी जी ने सुभाष चंद्र बोस को देशभक्त कहा। क्या कहा? देशभक्त। ये पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है और आते भी हैं। गांधी जी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने कहा था। अर्ध क्यों? क्योंकि वो एक मतलब क्या होता था, एक लोई होती थी, उसे ओढ़ के रखते थे, बस इसलिए उन्होंने कहा था अर्धनग्न, उनका शरीर कुछ दिखता था। टैगोर को गुरुदेव का, गुरुदेव का नाम किसने दिया था? गांधी जी ने टैगोर को mahatma gandhi ने ही कहा था उन्हें गुरुदेव। क्यों कहा था? क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर ने हमारे बहुत सारी चीज़ें, राइटर हैं वो, किताबें लिखी हैं, है ना, इसलिए। गांधी जी को महात्मा किसने कहा था? टैगोर ने महात्मा कहा था। गुरुदेव कहा था टैगोर को mahatma gandhi ने। तो ये क्वेश्चन कंफ्यूज ना होइएगा आप, है ना। गांधी जी को राजनीतिक गुरु कौन थे? ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार पूछा गया है। गांधी जी का राजनीतिक गुरु कौन था? गोपाल कृष्ण गोखले। गांधी का, गांधी जी का आध्यात्मिक गुरु कौन थे? रियो टॉलस्टॉय। हाँ, टॉलस्टॉय।
देखिए ये तो पूछा ही जाता है, अब ये भी पूछने लगा है उनके आध्यात्मिक गुरु कौन थे, तो लियो टॉल्स्टॉय, है ना। गांधी जी की हत्या कब हुई? नथुराम गोडसे ने की थी, उनके गोली मार के हत्या, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, और फिर उसके बाद एक साल के बाद नथुराम गोडसे ने उन्हें गोली मार दी। गांधी जी ने पोस्ट डेटेड चेक किसे कहा? क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस को, क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस को। गांधी जी ने हिंद स्वराज का प्रकाशन कब दिया, कब किया या कब दिया? उन्नीस सौ आठ में दिया, उन्नीस सौ आठ में। बाबा आमटे, बाबा आमटे का अभय सदक, अभय सदक का खिताब किसने दिया? गांधी जी ने दिया था। हम लोग बात कर रहे हैं गांधी जी की। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में किस अवधि को गांधी युग के रूप में माना जाता है? उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ अड़तालीस तक गांधी युग के नाम से जाना जाता है। क्यों? पंद्रह से उन्नीस सौ पंद्रह से और उन्नीस सौ अड़तालीस तक आप जब पढ़ेंगे, जब मैं हिस्ट्री के वीडियो अपलोड करूंगा या आप लोगों को पढ़ाऊंगा तो उसमें बताऊंगा कि गांधी युग क्यों कहा गया है ना, क्योंकि गांधी जी ही इस टाइम बहुत चर्चित रहे थे। भारत में गांधी जी का तीसरा सत्याग्रह कहाँ हुआ? खेड़ा सत्याग्रह हुआ था। गांधी जी की आत्मकथा का असली नाम क्या है? सत्य न प्रयोगो, सत्य न प्रयोगो। किस काल को गांधी की आत्मकथा का काल कहा जाता है, है ना, ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ इक्कीस, जब आप उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ अड़तालीस तक पढ़ते, पढ़ते हैं तो गांधी युग के नाम से जाना जाता है, है ना। तो आप लोग कंफ्यूज ना होइएगा बिल्कुल भी। गांधी जी की आत्मकथा प्रथम बार कब प्रकाशित हुई? उन्नीस सौ सत्ताईस में नवजीवन में, उन्नीस सौ सत्ताईस में नवजीवन में। गांधी जी ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तो क्योंकि गुजराती थे तो गुजराती, गुजरात, गुजराती भाषा में कही उन्होंने। गांधी जी की आत्म, आत्मकथा का इंग्लिश में अनुवाद किसने किया था? महादेव देसाई ने किया था। किसने किया था? महादेव देसाई ने। सत्याग्रह सभा की स्थापना किसने की थी? सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी महात्मा गांधी जी ने। सत्याग्रह सभा की स्थापना गांधी जी ने की थी। महादेव देसाई ने हस्तांतरण के बाद गांधी जी का सचिव किसे बना दिया था? प्यारे लाल को बना दिया था। देखिए प्यारे लाल को बना दिया, जो प्यार करेगा वही प्यारे लाल है ना, तो उसे बना दिया था। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, एस एस सी बार बार इनको पूछती है। गांधी जी की अनुयायी मीरा बहन का वास्तविक नाम क्या था? मेडेलिन स्ट्रेड, स्लेड, मेडेलिन स्ट्रेड, स्लेड है ना, स्लेड। किसने गांधी की दांडी मार्च की तुलना श्री राम की लंका पौराणिक यात्रा से की थी? किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने, है ना, मोतीलाल नेहरू ने। गांधी जी का उपनाम से जाने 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 वाले व्यक्ति कौन से? किसे सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? सीमांत गांधी। खान अब्दुल गफ्फार खान। किसे बिहार के गांधी के रूप में जाना जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, कि वो जन्मे हैं वहाँ बिहार में और राष्ट्रपति तक रहे हैं।
आधुनिक गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? बाबा आमटे। देखिए बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार बार पूछे गए हैं। श्रीलंका के गांधी के रूप में माना जाता है ए टी अरियारांटे तने राटने, जो रटते हैं श्रीलंका के गांधी के रूप में रटते। अमेरिकन गांधी के रूप में कौन जाना जाता है? तो मार्टिन लूथर किंग। अब भाई किसे अमेरिका का है तो किंग ही तो होगा, है ना, मार्टिन। देखिए मैं ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है, मतलब ट्रिक नहीं है ये, एक लिंक है जिससे आप लोग याद कर सकते हैं। बर्मी गांधी के रूप में कौन जाना जाता है? बर्मी जनरल आंग सान। बर्मी गर्म लग रहा है भाई, गर्मी लग रही है, आंग आग लगाएगा, है ना। अफ्रीकी गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? कहते हैं कोंडा। एनाकोंडा कहाँ है? अफ्रीकी में, कोंडा, कोडा। दक्षिण अफ्रीका के गांधी के रूप में नेल्सन मंडेला। ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा गया। देखिए मैं जितने भी क्वेश्चन लेके आऊँ पूरा निचोड़ लेके आऊँ गांधी जी का, इससे बाहर अगर गांधी जी का प्रश्न आता है तो इससे बाहर तो जाने वाला है नहीं। आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। अब देखिए गांधी जी द्वारा चलाए गए संचालित आंदोलन कौन कौन से थे? चंपारण सत्याग्रह 1917, खेड़ा सत्याग्रह 1917, 1920 में दो चलाए गए खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन 1920 में, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 और उन्नीस सौ सैंतालीस में छोड़ के भाग गए थे वो अंग्रेज। अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन 1918 में, नमक आंदोलन, सविज्ञा अवज्ञा आंदोलन 1930, एक दोनों एक ही हैं, एक ही नाम से जाने जाते हैं। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए और उन बच्चों को भेजिए वीडियो जिनको इस वीडियो की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आप लोग जब बुक्स पढ़ते हैं, है ना, तो आपको कुछ क्वेश्चन आउट कर जाते हैं, तो मैं पूरा निचोड़ निकाल के लेके आया हूँ, है ना। आप लोग वीडियो को अंत तक देखा करें। धन्यवाद।